नमस्कार, नेशनल Affairs में आपका स्वागत है। मैं हूं कुमार। देखिए, रिसेंटली एक बड़ा डेवलपमेंट हुआ इंडियन नेवी के वॉरशिप को लेकर। और जब भारत को रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से इंडियन नेवी के वॉरशिप के लिए इंजन नहीं मिल पाए, तो भारत ने यूक्रेन की उस कंपनी को ही खरीद लिया। और इसी को लेकर रिसेंट न्यूज है the Eurasian times की, जिसमें लिखा है Indian buys majority stakes in Ukrainian engine firm as Ukrainian war holds up Indian navy warship. देखिए, रशिया में भारत की नेवी के लिए स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट बनाए जा रहे हैं, जिनका नाम है एडमिरल ग्रिगोरोविच। लेकिन इनकी समस्या ये है कि इनमें लगता है यूक्रेन का बना हुआ इंजन, और रशिया और यूक्रेन की वजह से फिलहाल ये मामला अटक गया। जाहिर है यूक्रेन ऐसे में रशिया को वॉरशिप का इंजन तो सप्लाई नहीं करेगा, लेकिन इस समस्या का हल निकालने के लिए भारत की Kalyani Strategic System, जो भारत फोर्ज की एक सब्सिडरी है, उसने यूक्रेन की उस इंजन बनाने वाली कंपनी के मेजोरिटी स्टेक खरीद लिए हैं। इस कंपनी का नाम है Zorya Mashproekt. ये नेवी वॉरशिप के लिए Gas Turbine बनाने वाली एक फेमस कंपनी है और इसका प्लांट है यूक्रेन के माइकोलाइव सिटी में। इस कंपनी के एक Indian arm भी है और अब उसमें Kalyani Strategic System ने 51% स्टेक एक्वायर कर लिए हैं, यानी मालिकाना हक आ गया है भारत की कंपनी के पास। यही कंपनी बनाती है एडमिरल ग्रिगोरोविच क्लास फ्रिगेट के लिए engine. According to the reports, ये जो यूक्रेन की इंजन बनाने वाली कंपनी है, इसको Kalyani Strategic System लिमिटेड द्वारा एक्वायर करने का जो एग्रीमेंट है वो साइन किया गया मई 9 2023 को और एक्विजिशन प्रोसेस कंप्लीट कर लिया गया है दिसंबर 31 2023 को। देखिए, भारत ने रशिया के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया था 2016 में। ये एक इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट था जिसके अंडर रशिया भारत की नेवी के लिए चार छत्तीस सौ बीस टन वाले एडमिरल ग्रिगोरोविच क्लास के फ्रिगेट बनाने वाला है। ये नया फ्रिगेट भारत के तलवार क्लास फ्रिगेट का अपग्रेडेड वेरिएंट है। भारत की नेवी के लिए तलवार क्लास फ्रिगेट भी रशिया ने बनाए थे 2003 से लेकर 2013 के बीच में, और ये नई डील रशिया और भारत के बीच में थी अराउंड 1 बिलियन यूएस डॉलर्स। इन चार नए वॉरशिप में से दो वॉरशिप बनने हैं रशिया में, जिनका कंस्ट्रक्शन फिलहाल चला है रशिया के यांतार शिपयार्ड में। अब इन शिप में लगता है यूक्रेन की बनी हुई कंपनी का इंजन, और इसलिए 2019 में भारत ने यूक्रेन को मनाया था कि वो रशिया के कालिनिनग्राद के शिपयार्ड को दो इंजन प्रोवाइड करा दे, और इस डील के दो वॉरशिप बनने थे भारत के गोवा शिपयार्ड में। उसके लिए भारत के गोवा शिपयार्ड लिमिटेड और रशिया की रोसोबोरोनएक्सपोर्ट के बीच में 500 मिलियन यूएस डॉलर्स की डील साइन हुई 2018 में। भारत का गोवा शिपयार्ड लिमिटेड फिलहाल ये दो स्टेल्थ फ्रिगेट बना रहा है, हालांकि अभी इनकी डिलीवरी डेट डिसाइड नहीं की गई है। और भारत इनके लिए दो M ninety F R gas turbine engine Ukraine से एक्वायर करने वाला है, क्योंकि यूक्रेन ने 2014 में ये डिसीजन लिया था कि वो रशिया को किसी भी तरह का मिलिट्री एक्सपोर्ट नहीं करेगा। अब हालांकि रशिया ने 2023 में ये कहा था कि जो दो वॉरशिप रशिया में बन रहे हैं भारतीय नेवी के लिए, वो अक्टूबर 2024 में भारत को डिलीवर किए जाएंगे, लेकिन बाद में डेट पोस्टपोन कर दी गई 2025 के लिए।
हैरानी की बात यह है कि इन दो वॉरशिप के लिए भारत की नेवी ने क्रू मेंबर्स के नाम भी अनाउंस कर दिए थे। अब इन केस अगर रशिया को उन दो नए फ्रिगेट्स के लिए इंजन नहीं भी मिलते हैं यूक्रेन की तरफ से, तो वो इंजन अब भारत की कल्याणी कंपनी, जिसने यूक्रेन की इंजन बनाने वाली कंपनी को एक्वायर कर लिया है, वो उसे प्रोवाइड करा सकती है और इंडिया के जो वॉरशिप का कंस्ट्रक्शन है वो डिले नहीं होगा। तो देखिए, ये एक बहुत ही बड़ा स्ट्रेटेजिक मूव है कि भारत को तो वॉरशिप के इंजन चाहिए, अगर ऐसे नहीं दोगे तो हम कंपनी ही खरीद लेंगे। हालांकि देखिए, आपको एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, चाइना ने भी ऐसी ही कोशिश की थी। चाइना का प्लान था यूक्रेन की एक जेट इंजन बनाने वाली कंपनी को एक्वायर करने का, और यूक्रेन की इस कंपनी का नाम है मोटर सिच। ये कंपनी जेट इंजन बनाती है। फिलहाल इसकी फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो अच्छी नहीं चल रही है और इसलिए चाइना ने दाव खेला कि इस कंपनी को एक्वायर कर लिया जाए। चाइना की Beijing based Sky Rizon aviation ने यूक्रेन की जेट इंजन बनाने वाली मोटर सिच कंपनी में मेजोरिटी स्टेक एक्वायर कर लिए थे, लेकिन अब यूक्रेन ने अनाउंस कर दिया है कि वो इस कंपनी को नेशनलाइज करेगी, यानी ये कंपनी अब सरकारी कंपनी बन जाएगी। और ये किया गया है यूएस के प्रेशर में, क्योंकि यूएस नहीं चाहता कि यूक्रेन की एक जेट इंजन बनाने वाली कंपनी चाइना के पास चली जाए। आप लोगों को मालूम होगा कि चाइना आज भी एक अच्छा जेट इंजन बनाने के लिए स्ट्रगल कर रहा है, और अगर ये कंपनी चाइना को मिल जाती तो उसकी काफी बड़ी प्रॉब्लम सोल्व हो सकती थी, लेकिन यूएस ने ऐसा होने नहीं दिया। यहां पर आपको एक बात और बता दूं कि भारत ये जो रशिया से नए वॉरशिप ले रहा है, ये आखिरी ऐसे दो वॉरशिप होंगे जो किसी फॉरेन कंट्री में बनकर इंडिया के पास आएंगे, क्योंकि अब भारत ने अनाउंस कर दिया है कि अब से इंडियन नेवी के लिए जितने भी वॉरशिप बनेंगे, चाहे वो फ्रिगेट हो, डिस्ट्रॉयर हो, वो सब इंडिया में ही बनेंगे। फिलहाल इंडियन नेवी के 68 वॉरशिप, जिनकी कीमत है अराउंड 2.5 बिलियन यूएस डॉलर या 2 लाख करोड़ रुपए, वो ऑर्डर पर हैं और वो पूरे तरीके से भारत में ही बनेंगे। और जब आने वाले टाइम में इंडियन नेवी के सारे वॉरशिप इंडिया में ही बनेंगे तो जाहिर है इंडिया को जरूरत पड़ेगी उनके इंजन की, और इसलिए भारत की कंपनी का यूक्रेन के ज़ोरिया मैशप्रोएक्ट को एक्वायर करने का डिसीजन एक लॉन्ग टर्म डिसीजन है। फिलहाल भी जो इंडियन नेवी के पास छह तलवार क्लास फ्रिगेट हैं, उनमें भी यूक्रेन की इसी कंपनी का बना हुआ इंजन लगा है। Zorya Mashproekt India private limited, जिसे Kalyani Strategic System लिमिटेड ने एक्वायर किया है, ये एक प्राइवेट कंपनी है that help India build indigenous capability to build, repair and overhaul all type of gas turbine engines. और यूक्रेन की Zorya Mashproekt India private limited यानी ZMI एक की प्लेयर है इन इंडियन डिफेंस सेक्टर, जो भारत के लिए डेवलप करती है और सर्विस करती है Gas Turbine इंजन्स को, और इसलिए इसे भारत का मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। आप लोग की भारत के डिसीजन पर क्या राय है, कमेंट जरूर करिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, धन्यवाद।